हलो डिया स्टुडेंट मैं अनिकेत पाठक आप लोगों का टॉप 10 क्लासेश में स्वावबत करता हूँ जैसे कि हम लोग जो हैं क्रेश कोर्स फिजिक्स का क्रेश कोर्स स्टार्ट किये हैं और इससे पीछले वाले क्लास में हम लोगों ने बैदुत दिदुरों के कारण अच्छी स्टी निरच्छी स्टी पर बैदुच्छी की तिवरता ग्याद कर लिये थे और पढ़ लिये थे आज हमारा इसी क्रम में अगला हेडिंग आएगा बैदुत फ्लक्स और गौस के प्रमे उसके साथ साथ गौस के नियम के अनुप्रियों क्या होते हैं वो आज आपको आज के ही वीडियो में आज के ही क्लास में बता दिये जाएंगे तो आईए आप लोग या हम लोग चलते हैं बैदुत फ्लक्स की तरफ बैदुत फ्लक्स क्या होता है तो समझेगा जरासा बैदुत फ्लक्स क्या होता है कि कोई बंद प्रिष्ट हो गया जैसे कि कोई बंद प्रिष्ट हो गया और उस बंद प्रिष्ट से चलिए जहां से स कालपनिक प्रिष्ट से होकर गुजरने वाली तो जेखिएगा ऐसे जैसे आपने क्या कर लिया कि ये कोई कालपनिक प्रिष्ट हो गई ये कोई कालपनिक प्रिष्ट हो गई इस कालपनिक प्रिष्ट से होकर गुजरने वाली जो वैदुत बल रेखाओं की संख्या होती है व इस छोटे से कटे हुए खंड से होकर गुजरने वाली जो ये बिदुत बलरेखाओं की संख्याई होगी वही आपकी क्या कहलाती है बैदुत फ्लक्स कहलाती है उन्हें क्या कहा किसी बंदप्रिष्ट के एकांग छेतफल से होकर गुजरने वाली बैदुत बलरेखाओं की सं क्या ही बैदुत फ्लक्स कहलाती तो हम लोग लिखना चाहें तो लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं किसी बंद प्रिष्ट से ठीक किसी बंद प्रिष्ट के एक आंक छित फल से होकर गुजरने वाले बैदुत बलरेखाओं की संख्या बिदुत बलरेखाओं की संख्या ही बैदुत फ्लक्स कहलाती है इसे फाई या फाई इसे निरुपित करते हैं से ब्यक्त करते हैं ध्यान से समझेगा अब आईए एक बात हम लोग समझते हैं जरासा कि हमने माना कि इस छोटे से कटे हुए खंड का जो छेटफल है उस छोटे से कटे हुए खंड के छेटफल की दिशा क्या माल लेते हैं दी ए माल लेते हैं तो ई और डी ए के बीच का कोड क्या हो गया ठीटा हो गया तो हम लोग जानते हैं कि जो बैदुत फ्लक्स फाई ए होता है E समी करण नमबर हम लोग एक बना लेते हैं तता जो ये सुच मखंड D A है उसके छिदफल के अनकुमानुपाती होता है तो Phi E proportional क्या हो जाएगा D A हो जाएगा समी करण नमबर क्या बना लिए दो बना लिए अगर हम लोग समी करण 1 वब 2 की तुलना करे एक वद 2 से क्या लिखा जा सकता है Phi E proportional E into क्या लगा लिए D A लगा लिए इस proportional को हटा देते हैं तो एक नियतांग का उप्योग कर लेते हैं और Phi E बराबर क्या हो जाएगा E into क्या हो जाएगा एक नियतांग को प्योग करते हैं K E into कितना हो गया D A और K का मान क्या मान लेते हैं एक मान लेते हैं तो Phi E बराबर क्या जाएगा E into D A ठीक यदि ये जो बैदुत फ्लक्स है ये जो बैदुत फ्लक्स है या हम कह दें यदि E और D A के बीच यदि E वद D A के बीच का कोड ठीटा हो के बीच का कोड क्या हो भी या ठीटा हो तब बैदुत फ्लक्स फ्लक्स फाई E वराबर E into D A कास ठीटा हो जाएगा जब आपका बैदुत बल रेखाएं जो E है वो प्रिष्ट से ठीटा कोड पे अंतरित होगी तब के लिए बैदुत फ्लक्स का फामला ये होता है और जब ठीटा कोड पे ना अंतरित हो तब के लिए बैदुत फ्लक्स का फामला वो होता है बोर्ड पेपर में एक नंबर का पूछा गया प्रश्ण है कि बैदुत फ्लक्स की मातरक और वीमा क्या होता है तो चलिए हम लोग ग्याद कर लेते हैं बैदुद फ्लक्स की बीमा तो ध्यान से समझिएगा बैदुद फ्लक्स की बीमा फाई ए पाई ए का पहले मातर में निकालते हैं तो फाई ए का मातरक हो जाएगा बराबर ए का मातरक किसका मातरक ए का मातरक हो जाएगा डी ए का मातरक DA का मात्रक E का मात्रक क्या होता है विया Newton प्रतिकुलाम अगर आपको न समझ में आए तो E बराबर क्या होता है F बटे Q Naught का मात्रक हो जाएगा गुडे DA तो DA होता है DA का छेटफल होता है मीटर स्क्यार अब F का मात्रक क्या होता है Newton होता है और Q का मातरक क्या होता है, खुलाम होता है, तो Newton into क्या हो जाएगा, meter is क्या है, Newton, meters क्या, प्रति, खुलाम स्का क्या होता है, मातरक होता है, अगर हम लोग कहें, फाई ए की बीमा तो फाई ए की बीमा क्या हो जाएगी ए की बीमा ए की बीमा इन्टू क्या हो जाएगा डी ए की बीमा एकी बीमा इन्टू डी ए की बीमा ए की बीमा क्या होती है अब आप एफ अपान क्यों लिखे हो तो F upon Q not की बीमा हो जाएगी और into DA तो DA की बीमा क्या होती है L के पावर 2 क्योंकि छितफल होता है और छितफल की बीमा L के पावर 2 होती है F की बीमा तो F की बीमा होती है MLT पावर माइनस 2 होते है और Q not Q not की बीमा क्या होती है AT होता है और L आपके सबसे पहले हैं द्यान से समझिएगा L k power 2 और 1 क्या हो गए? L k power 3 हो गए, यह ल, फिर we the power 3 हो गए, T k power minus 2 है यह उपर गहे तो T k power minus 3 हो जाएगा और 1 k power minus 1 हो जाएगा इस प्रिकार हम लोग बैदुदdorflex की भीमा भी निकाल लेते हैं और बैदुद फ्लक्स आपकी कौन सी रास होती है अदिस रास होती है एक बार हम लोग आपको फिर से बता देते हैं बैदुद फ्लक्स क्या होता है किसी भी बंद प्रिष्ट से किसी भी बंद प्रिष्ट के एक आंग छेत्फल से होका गुजरने वाला जो बैदुद बल रे अब हम लुक जो है इसी क्रम में आपकी अगली हेटिन आती है जो की बोट पेपर के लिए सबसे महत्वोड हेटिन है जो कि है गौस का प्रमे पेपर में पूछा गया है कई बार पूछा गया है कि गौस के प्रमे की उत्पत्ति कीजिए या गौस के प्रमे की जो है गौस के प्रमे का या गौस के कथन का जो है आपको सिद्ध करना रहता है तो हम लोग बनाएंगे आज बोड पेपर की सबसे महतुपूर हेडिंग के बारे में पढ़ते हैं गौस गॉस ने बताया कि यदी कोई बंद परिष्ठ है इसे होकर जो गुजरने वाली बैदूत फ्लक्स है इस से होकर जो गुजरने वाली बैदूत फ्लक्स है इस प्रिष्ट के अंदर इस प्रिष्ट के अंदर घिरे हुए इस प्रिष्ट के अंदर इस्तित आवेस क्यूं का वन बटे एपसालेन गुना होता है उन्होंने क्या बताया कि किसी भी बंद प्रिष से होकर गुजरने वाली जो बिद्दुद बलरेखाओं की संख्या होती है वो उस प्रिष्ट से घिरे हुए कुल आवे स्क्यू का वन बटे एपसालेन गुना होता है तो हम लोग लिखते हैं गौस का प्रमी क्या होता है गौस की कतन को लिखते हैं क्या है गौस का कतन किसी बंद प्रिष्ट से होकर गुजरने वाले होकर गुजरने वाले वैद्दुद फ्लक्स फाई ए उस प्रिष्ट से परिबद परिबद उस प्रिष्ट से परिबद कुल आवे स्क्यू का वन बटे एपसालेन गुना होता है ठीक क्या हो जाएगा यदि मानते हैं माना कोई बंद प्रिष्ट क्या है या हम मान लेते हैं यदि किसी बंद प्रिष्ट के अंदर बंद प्रिष्ट से घिरा आवेस क्यूं है तब प्रिष्ट से होकर गुजरने वाला तब प्रिष्ट से होकर गुजरने वाला बैदुत फ्लक्स फाई यी बराबर क्या हो जाएगा घिरा आवेस क्या है क्यूं है और क्यों वन बटे एपसालन नाट गुना जहां एपसालन नाट क्या होता है जहां एपसालन नाट जहां एपसालन नाट निरवात की क्या होती है बिद्द सिलता होती है निरवात की बिद्द सिलता होती है ठीक अब हम लोग इनके गौश के कथन की उत्पत्ति कर लेते हैं कि गौश के प्रमे आते कहां से हैं तो हम लोग उत्पत्ती करते हैं आईए ठीक सौरब सर इस मारकर चल नहीं रहा है इसको वीडियो बंद किस दो रहा है चलिए देखते हैं हम माल लेते हैं कि माना कोई बिंदु आवेश क्यों है जो की प्रिष्ट के अंदर इस्तित है किसी बिंद ओपर क्या मानते हैं माना कोई बिंदु आवेश क्यों है माना कोई बिंदु आवेश बिंदु आवेश क्यों है जो की प्रिष्ट के अंदर ओपर इस्तित है ओपर इस्थित है ठीक मानते हैं माना प्रिष्ट का कोई सुच्मभाग डिये है या लिखते हैं अत्ह अत्ह प्रिष्ट के सुच्मखंड प्रिष्ट के सुच्मखंड डिये से होकर गजरने वाले बैदुत फ्लक्स होकर गजरने वाले बैदुत फ्लक्स कफ दिफाई बराबर ई इन्टू डी ए इन्टू कॉस्ट ठीटा ये फार्मूला आप लोग इससे पिछले वाले हेडिंग में पढ़ा कि d5 बराबर e into da into cos theta होता है ध्यान से समझेगा कि ये तो छोटे से प्रिष्ट के लिए बात आई e into da into cos theta ये हम लोग क्या बना लेते हैं? समी कर नंबर क्या बना लेते हैं? एक बना लेते हैं अब हम जानते हैं बिंदू आवेस के कारण किसी भी बिंदू आवेस के कारण जो परड़ामी बैद्दू छेत्किती बता होती है वो e बराबर होता है 1 बटे 4 pi epsilon naught q बटे क्या होता है? r उसके हाल जो की r ये हो जाएगा ठी? हम मानते हैं क्या मानते हैं? हम क्या लिखते हैं बिंदू आवेस q के कारण बिंदू आवेस q के कारण उत्पन बैद्दू छेत्र की तिबता उत्पन बिद्दू छेत्र की तिबता उत्पन बिद्दू छेत्र की तिबता e बराबर 1 बटे 4 pi epsilon naught q बटे r square समी करण नंबर क्या बना लेते हैं? 2 और समी करण 2 से e का मान समी करण 1 में रखने पर समी करण 2 से e का मान समी करण 1 में रखने पर तो समी करण 1 कौन है? समी करण 1 आपका है d5 बराबर e into इसी e के अस्तान पे हम लोग यह मान रख देंगे d5 बराबर 1 बटे 4 pi epsilon not q बटे r square into dA cos theta हो जाएगा dA cos theta यह तो छोटे प्रिष्ट इस छोटे से खंड से हो का गोज़रने वाले बैदुत फ्लक्स है यह हमारा प्रिष्ट ऐसे कई खंडों से मिलकर बना है अतह लिखेंगे अतह पूरे प्रिष्ट से हो का गोज़रने वाले या कुल प्रिष्ट से हो का गोज़रने वाला बैदुत फ्लक्स अतह पूरे प्रिष्ट से हो कर गोज़रने वाले बैदुत फ्लक्स बैदुत प्लस क्या हो जाएगा फाई इंटीग्रेशन आफ दी फाई अब दी फाई का मान आप लोग रख लिजिएगा फाई फाई एपसालन नाट क्यों बटे आरिसक्या दी ए कॉस्ट थीटा ठीक अब जिनका समाकलन नहीं होता वो जो चर अचर होते हैं उनको बाहर कर लेते हैं तो इन में से फाई फाई एपसालन नाट इंटी क्यों का समाकलन नहीं होगा तो क्या बचेगा दी ए कॉस्ट थी आपने पढ़ा होगा घंकोड बराबर होता है प्रिष्ट का छित्फल बटे त्रिज्जा का इसका तो यह आपका क्या है घंकोड है यहां आप चाहे तो लिख सकते हैं क्या लिखेंगे डी उमेगा बराबर दी एक कॉस्ठीटा अपान कितना हो जाएगा आज इसका है तो इस इसका नहीं प्रिद के स्टेटमेंट इसका कथना क्ता लिखेंगे बराबर क्या है मुस्ठ का कठඳ आपका यही है बरड के पेपर से most important ये heading थी जो कि आज हम लोगों ने आपको पढ़ा दिये अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर लिजेगा अगर चैनल पर नए आये होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा तक तक के लिए जैहिन जैभारत